यहाँ पे जो एक क्वेश्चन था कि एक बच्चे ने पूछा कि राम ईट्स अ मैंगो, तो Ram eats a mango, sir ये मैंगो के पहले ए क्यों लगाया आपने? ये क्वेश्चन बड़ा ही भोला भाला है और बहुत ही, अ, अ, क्वेश्चन कहा जाए तो मासूम क्वेश्चन है, लेकिन इसको हम लोग देखा जाए तो इसमें वाकई छुपा हुआ रहस्य क्या है। आखिर मैंगो के पहले राम ईट्स ए मैंगो क्यों बोलते हैं, राम ईट्स मैंगो क्यों नहीं बोला, ए मैंगो क्यों बोला? क्लियर? तो इसको जानने का हम प्रयास करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं हाईलाइट करता हूं, एक टर्म है, आपने बचपन से देखा होगा article. जैसे ही article आता है आपके दिमाग में आता होगा ए, एन और द, ठीक है। तो आपके दिमाग में आता होगा ए, एन और द, ये तीन टर्म आपके दिमाग में आता होगा। क्लियर? अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, उसका आप जवाब देना। एग्जाम्पल ये है, हमने कहा Ram is an honest, Ram is an honest. अब तुम मुझे बताओ ये सेंटेंस राइट है या रॉन्ग है? राइट, राइट लग रहा है ना? ये सेंटेंस गलत है बच्चे। Ram it's, Ram is an honest sentence गलत है। यही तो भ्रम था उस बच्चे का जिसने कहा था कि ये क्यों लगाया, ये क्यों लगाया, ये समस्या था उसकी article की। तो यहाँ पे हाईलाइट किया हमने कि आखिर article टर्म क्या है। तो राम is an गलत है। और अभी आप लगातार वीडियो देखो, ये मैं आपको इंटरेस्ट जगाने के लिए दिया हूँ, लगातार देखो, अभी समझ में आ जाएगा कि सर ने क्या कहा, ठीक है। बाकी ध्यान दो वापस। अब यहाँ पे देखते हैं कि article टर्म क्या है। बेसिकली बच्चे बात को article का, तो article is nothing, it's the part of adjective. Basically article adjective का छोटा भाई होता है। क्लियर? एक चीज तो आप जानते ही होंगे कि एडजेक्टिव नाउन की तारीफ करता है, जानते हो ना? नहीं तो फिर अगली वीडियो देखना। तो एडजेक्टिव तारीफ करता है हमेशा किसकी? नाउन की। तो एडजेक्टिव अगर है बाबू तो इसके पहले नाउन या बाद में नाउन होना जरूरी है। यानी article है तो नाउन आगे पीछे होगा ही होगा। सॉरी, यानी कि एडजेक्टिव है तो आगे पीछे नाउन होगा ही होगा, या तो आगे होगा या तो पीछे होगा। क्लियर? अब हम देखते हैं, इसको प्रूफ करते हैं। जैसे हमने यहां बात करा कि Ram is a good boy, Ram is a good boy, तो Ram is a good boy. अब देखो मेरे प्यारे बच्चे, यह जो बॉय वर्ड है ये नाउन है कि नहीं? अगर नाउन है तो इसके पहले बोलो एडजेक्टिव है कि नहीं, है ना? अब देखो हमने गुड को मिटा दिया, यहाँ डॉट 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 कर दिया। अब मुझे बताओ ये जो खाली स्थान है यहाँ पे एडजेक्टिव आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। Ram is a good boy, Ram is a tall boy, Ram is a fat boy, Ram is a sad boy, यानी कुछ भी लगाओगे तो वो एडजेक्टिव होगा कि नहीं होगा? होगा। अब बताओ कि राम इज अ बॉय, अब यहाँ पे मिटा दिया हमने और इधर राम इज अ बॉय। अभी जस्ट कहा था तुम्हें कि नाउन से पहले कौन रहता है?
एडजेक्टिव। बोलो नाउन से पहले कौन है? एडजेक्टिव। तो बोलो राम इज अ बॉय, यानी ए एडजेक्टिव हुआ कि नहीं हुआ? तभी हमने प्रूफ क्या करा कि article एडजेक्टिव का भाग है, तो राम इज अ बॉय, ये जो बॉय के पहले ए है वो एडजेक्टिव है, ये प्रूफ मिल गया। ठीक है, अब समस्या है कि तुम यूट्यूब पे देख रहे हो, तुम्हें दिमाग में ये आएगा कि भाई ये बॉय है, जरा सर ए को हटा के दिखाइए। अब यही क्वेश्चन कल का था लड़के का कि हमने कहा Ram is boy, Ram is boy. अब देखो राम इज बॉय, बॉय क्या है तुम्हारा? नाउन। अब नाउन है, अब नाउन का एक नेचर है कि वो एडजेक्टिव लेगा ही लेगा। तो राम इज बॉय, बॉय कहा इज को कि तू बन जाओ एडजेक्टिव, इज ने कहा कि ना मैं तो वर्ब हूं। तो बॉय ने कहा कि मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा, यानी सेंटेंस गलत कर दूंगा, यानी कि राम इज बॉय सेंटेंस गलत है। क्यों? क्योंकि एडजेक्टिव नहीं है। समझ पा रहे हो? क्योंकि यहां पे एडजेक्टिव नहीं है, article नहीं है, क्योंकि article बिना article के नाउन होता ही नहीं। यानी कि तुम ऐसे कह सकते हो कि अगर तुम्हारा सेंटेंस हो कि article अगर हो तो इसके बाद नाउन तुम्हारा आना ही आना है। अगर तुमने बॉय लिखा तो इसके पहले ए लगाओ, चाहे द लगाओ, चाहे कुछ भी लगाओ, लगाना पड़ेगा तुम्हें article, नहीं तो गलत हो जाएगा। क्लियर? उसी प्रकार लड़के ने क्या पूछा था? राम ईट्स मैंगो, एक क्वेश्चन था ना पहले जो यूट्यूब पे पूछा था बच्चों ने। तो राम ईट्स मैंगो, मैंगो क्या है? नाउन, नाउन है, तो यहाँ पे article चाहिए ही चाहिए। ऐसा कोई एग्जाम्पल नहीं है जिसमें नाउन हो, सिंगुलर हो, काउंटेबल हो और उसके पहले article नहीं आया हो। यानी राम इट्स अ मैंगो क्यों प्रूफ हुआ सही? मैंगो नाउन है, इसको चाहिए क्या? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव का मतलब क्या है? Article. तो राम इट्स अ मैंगो, अब ये सही हो गया। इसके पहले हमने आपको टेस्ट दिया था कि राम इज एन ऑनेस्ट, वहां भी वापस आता हूं, ये समझ में आ गया आपको कि नाउन होगा तो article होगा। अब वापस आइए, अब क्या समस्या है कि स्ट्रक्चर नंबर टू कि article हो, इसके बाद एडजेक्टिव हो, इसके बाद नाउन आया हो। Article हो, एडजेक्टिव और नाउन हो। तो अब देखना यह है कि हमने कहा तुम एग्जाम्पल देखना गौर से कि राम इज article लगाया एन, यहां पे दिया हमने ऑनेस्ट। अब बोलो बेटा ऑनेस्ट के पहले एन लगा दिया, ये तो अब नाउन दिया ही नहीं, ये तो इस प्रकार हो गया कि जैसे तुम बचपन की तस्वीर, ये तुम बच्चे हो, बिल्कुल बच्चे वाली तस्वीर, याद करो बचपना। अब ये तुम्हारे दादाजी हैं, कौन है जी? दादाजी, ग्रैंडफादर, और तुम हो ग्रैंडसन। अब तुम दादाजी के पीछे जा रहे हो, राइट, दादाजी पीछे जा रहे हो, तभी अचानक बीच में क्या होता है कि बीच में एक मोटू आ जाता है, समझना आराम से, भीड़ भाड़ है इलाका। तो ये तुम्हारे दादाजी हैं, ये तुम उनके ग्रैंडसन हो, ये बीच में मोटू आ गया। अब सोचना आराम से, फोटो देखो, इस मोटू से कोई मतलब है नहीं ना, तुम्हें मतलब किससे है? दादाजी से। ये दादाजी तुम्हारे नाउन है, ये छोटू तुम कौन हो? Article हो। ये मोटू कौन है? एडजेक्टिव है। तुम काम किसके लिए कर रहे हो? नाउन के लिए। अब एक लाइन क्या कहा? Article is used for the noun, article is used before the noun, article is used for the noun. Article किसके लिए आएगा? नाउन के लिए। फॉलो किसको कर रहा है? एडजेक्टिव को। ये दादाजी को फॉलो कर रहा है, बीच में आ कौन गया? मोटू। तो यानी कि ये नाउन है, एडजेक्टिव है, Article है, तो ये काम करेगा इसका, साउंड लेगा इसका, यानी राम इज एन ऑनेस्ट, यहाँ पे तुम दो बॉय। अब बॉय के लिए क्या आया है? एन, और ऑनेस्ट का साउंड ले लिया। अगर तुम बॉय हटा दिया तो बोलो एन किसके लिए आएगा? इस मोटू के लिए नहीं ना। तो बोलो ये सेंटेंस गलत हुआ ना। तो जब गलत हुआ तो इसका सही क्या होगा बेटा? तो सही होगा Ram is an honest boy, और बॉय तुम्हारा नाउन है, ऑनेस्ट तुम्हारा एडजेक्टिव है, Article तुम्हारा एन है। अब बोलो तुम्हारा एग्जाम्पल सही हुआ कि नहीं हुआ, ये गलत हुआ कि नहीं हुआ? तुम बचपन से पढ़ लेते हो, लोकल छाप मास्टर तुम्हें पढ़ा देता है कि ऑनेस्ट के पहले एन लगा देना। बेटा ऑनेस्ट एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव में Article नहीं लगता। बेटा रियल यूज सीखो, एग्जाम क्या, दुनिया में जो चाहो अंग्रेजी में कर सकते हो, लिख सकते हो, पढ़ सकते हो, बोल सकते हो, ठीक है। और dharmendra sir से जुड़ो, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। सब्सक्राइब करो, लाइक करो। थैंक यू वेरी मच। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में।